प्यारे बच्चों, आज हम नीतिशतकम के इकसठवें श्लोक से अध्ययन प्रारंभ कर रहे हैं। तो अभी हमारी दुर्जन पद्धति चल रही है। तो देखिए इकसठवें श्लोक में कवि भर्तृहरि क्या कहते हैं? आरंभ गुर्वी क्षयिणी क्रमेण लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना छाया एव मैत्री खल सज्जनाना। देखिए इस श्लोक में कवि ने दुर्जन तथा सज्जन की मित्रता के मित्रता को स्पष्ट किया है कि उनकी मित्रता कैसी रहती है। तो कवि कहते हैं खल सज्जना नाम मैत्री, नीचे नीचे दिया हुआ है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। खल सज्जना नाम मैत्री, खल यानी कि दुर्जनों की एवं सज्जना नाम और सज्जनों की मैत्री मित्रता। दिनस्य पूर्वार्ध, थर्ड लाइन में दिनस्य पूर्वार्ध, पूर्वार्ध दिन के पूर्वार्ध, परार्ध भिन्ना एवं उत्तरार्ध, उत्तरार्ध से भिन्न स्वरूप वाली, परार्ध यानी कि उत्तरार्ध से भिन्ना भिन्न स्वरूप वाली, छाया एव छाया की तरह, छाया एव छाया की तरह, ठीक है। आरंभ गुरुवी प्रारंभ में बड़ी किंतु क्षीणी क्रमेण क्रम से क्षीण होने वाली होती है तथा सज्जन की लघ्वी पूरा पहले छोटी वृद्धिमती चे पश्चात और बाद में बढ़ने वाली होती है। देखिए एक बार तो समझ लीजिए, कवि यह कहना चाहते हैं कि दुर्जन तथा सज्जनों की मित्रता अलग अलग स्वरूप वाली होती है। दुर्जन की मित्रता है वो दिन के पूर्वार्ध की छाया के समान तथा सज्जन की मित्रता दिन के उत्तरार्ध की छाया के समान होती है, ठीक है। और दिन के पूर्वार्ध की छाया प्रारंभ में लंबी होती है, सने सने घटती हुई छोटी होकर अंत में नष्ट हो जाती है। उसी प्रकार की दुर्जन की मित्रता होती है, क्योंकि दुर्जन अपने स्वार्थ के सिद्ध करने हेतु किसी से मित्रता करता है तब उसकी मित्रता प्रगाढ़ एवं लंबी होती है, किंतु जैसे ही उसका स्वार्थ सिद्ध हो जाता है तो उसकी मित्रता भी धीरे धीरे कम होती हुई समाप्त हो जाती है। दिन के उत्तरार्ध की छाया के समान प्रारंभ में छोटी होती है किंतु सने सने बढ़ती जाती है। उसी प्रकार सज्जनों की मित्रता होती है। सज्जन निस्वार्थ भाव से मित्रता करेगा, फलतः वह व्यक्ति को परखने के बाद ही प्रगाढ़ मित्रता करेगा। अतः दिन के उत्तरार्ध की छाया के समान उनकी मित्रता समय के अनुसार बढ़ती रहेगी। तो यहाँ दुर्जनों की मित्रता स्वार्थ वाली और उत्तरोत्तर क्षीण होने वाली तथा सज्जनों की मित्रता निस्वार्थ वाली और उत्तरोत्तर बढ़ने वाली होती है, ऐसा कवि ने यहाँ प्रतिपादित किया है। तो एक बार आप दोबारा सुन लीजिए। खल सज्जना नाम मैत्री, दुर्जन और सज्जनों की मित्रता दिनस्य पूर्वार्ध दिन के पूर्वार्ध एवं परार्ध भिन्ना और उत्तरार्ध में भिन्न स्वरूप वाली छाया एवं छाया की तरह होती है।
दुर्जन की मित्रता आरंभ गुर्वी, प्रारंभ में बड़ी, किंतु क्षयिणी क्रमेण, किंतु क्रम से क्षीण होने वाली होती है। लघ्वी और सज्जनों की मित्रता लघ्वी पूरा, प्रारंभ में लघु यानी कि छोटी और वृद्धिमती चे पश्चात पश्चात यानी कि बाद में वृद्धिमती बढ़ने वाली होती है। नेक्स्ट श्लोक आपकी स्क्रीन पर है, देखिए कवि कह रहे हैं, मृग मीन सज्जनानां तृणजल संतोष विहित वृत्तीनां लुब्ध लुब्धक धीवर पिशुना निष्कारणमेव वैरिणो जगति। इस श्लोक में कवि दुष्टों की अकारण मित्रता का व निष्कारण मित्रता सॉरी अकारण शत्रुता का वर्णन करते हुए कह रहे हैं। कवि कह रहे हैं जगती, लास्ट लाइन दिया जगती यानी कि संसार में, जगती संसार में। सेकंड लाइन में देखिए तृण जल संतोष विहित वृत्ति नाम, तृण यानी कि घास, जल यानी कि जल, संतोष विहित और संतोष से जीवन वृत्ति नाम निर्वाह करने वाले, विहित वृत्ति नाम वृत्ति नाम जीवन का विहित निर्वाह करने वाले, कि संसार में घास जल और संतोष से जीवन निर्वाह करने वाले कौन कौन, मृग मीन सज्जना नाम, मृग यानी कि हरिण, मीन यानी कि मछली तथा सज्जना नाम सज्जनों के। लुब्धक धीवर पिशुना, लुब्धक धीवर पिशुना यानी कि लुब्धक यानी कि व्याध, धीवर यानी कि मछुआरा, पिशुना यानी कि दुर्जन, व्याध मछुआरा तथा दुर्जन। निष्कारणम एव वैरिणो, निष्कारणम एव वैरिणो यानी कि बिना कारण के ही वैरिणो शत्रु हो जाते हैं। देखिए कवि का कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि दुर्जन व्यक्ति बिना कारण के ही शत्रु बन करके कष्ट पहुँचाता रहता है। कवि उदाहरण देते हुए कहते हैं कि इस संसार में हरिण, मछली तथा सज्जन क्रम से क्या खाते हैं, हरिण घास खाता है, मछली जल पीती है और सज्जन संतोष से अपने जीवन का यापन करने वाले हैं। ये किसी को भी कष्ट नहीं देते। फिर भी शिकारी जो कि हिरण का शिकार करता है, मछुआरा जो मछली को पकड़ता है तथा दुर्जन जो सज्जनों को कष्ट पहुंचाते हैं, वो बिना कारण ही उनके शत्रु बन जाते हैं। मृग घास खाकर अपना जीवन यापन करता है, वह शिकारी को किसी भी प्रकार की हानि नहीं पहुंचाता, फिर भी शिकारी मृग का स्वाभाविक शत्रु बना हुआ है। इसी प्रकार मछली जल से जीवन निर्वाह करती है, वह मछुआरे को हानि नहीं पहुंचाती, फिर भी मछुआरा उसका शत्रु बना हुआ है। सज्जन पुरुष भी संतोष से अपनी जीविका का निर्वाह करते हैं, वह दुष्टों को किसी भी तरह की हानि नहीं पहुंचाते, फिर भी दुष्ट उनका शत्रु बना हुआ है। तात्पर्य यह है कि दुष्ट अपनी प्रकृति को कभी भी नहीं छोड़ता। तो दोबारा सुन लीजिए, कवि कह रहे हैं कि जगती संसार में तृण जल संतोष विहित वृत्ति नाम, घास जल और संतोष से जीविका का निर्वाह करने वाले मृग मीन सज्जना नाम, हरिण मछली और सज्जनों के लुब्धक धीवर पिशुना, लुब्धक यानी कि व्याध यानी शिकारी, मछुआ धीवर यानी कि मछुआरा और दुर्जन, निष्कारणम एव, बिना कारण के ही वैरिणो वैरी हो जाते हैं। अर्थात दुष्टों को उनकी स्वाभाविक नीच प्रकृति से हटाना बहुत कठिन होता है। अगला श्लोक आपकी स्क्रीन पर देखिए, अपनी दुर्जन पद्धति समाप्त हो चुकी है। अब हम लोग सज्जन पद्धति पढ़ रहे हैं। दुर्जन पद्धति का विवेचन करने के बाद कवि भर्तृहरि ने सज्जनों की पद्धति का विवेचन किया है। तो देखते हैं कवि यहाँ पर सज्जनों की प्रशंसा करते हुए क्या कहते हैं। वांछा सज्जन संगमे परगुणे प्रीतिर्गुणो नम्रता विद्यायां यशनम स्वयोसिति रति लोकापवाद लोकापवादाद भयम भक्ति शूलिनी शक्तिरात्म आत्म शक्तिरात्मदमने संसर्ग मुक्ति खले येषु एते निवसन्ति निर्मल गुणास्तेभ्यो नरेभ्यो नमः। देखिए कवि यहाँ कहते हैं कि सज्जन कि सज्जन संग में संगति की वांछा इच्छा, सज्जन संग में वांछा यानी कि सज्जनों की संगति की इच्छा। परगुणे प्रीति, परगुणे यानी कि दूसरों के गुणों में प्रीति प्रेम। गुरु नम्रता, गुरु नम्रता गुरु में विनय यानी गुरु के प्रति विनय भाव। विद्यायाम व्यसनम विद्या में प्रेम। स्वयोषिति रति अपनी स्त्री में रति यानी कि प्रेम यानी अनुराग करना। लोकापवादात लोकापवाद से भयम भय। भक्ति ही शूलिनी, शूलिनी यानी कि शिव में भक्ति भक्ति। शक्ति ही आत्म आत्मदमन आत्मदमने, शक्ति आत्मदमने यानी कि मन को वश में करने की क्षमता। आत्मदमने यानी कि स्वयं को वश में करने, दमने यानी कि वश में करने की शक्ति क्षमता। संसर्ग मुक्ति ही खले दुर्जन, खले यानी कि दुर्जनों के संसर्ग मुक्ति संगति का त्याग। येषु जिनमें एते निर्मल गुणा ये निर्मल गुण निवसंती रहते हैं, कि जिनमें ये निर्मल गुण रहते हैं, तेभ्यो नरेभ्यो नमः उन लोगों को नमस्कार है। तेभ्यो नरेभ्यो नमः उन लोगों को नमस्कार यानी कवि ने सज्ज कवि ने यह सज्जनों सज्जन पुरुषों के गुणों का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। और इस श्लोक में सिद्ध हो रहा है कि भर्तृहरि शैव पद्धति यानी कि शैवत्व मानते थे, यानी शिव भगवान को ज़्यादा वो मानते थे। तो एक बार तात्पर्य सुन लीजिए। कवि का कहने का तात्पर्य ये है कि जो लोग सदैव सज्जनों की मित्रता की अभिलाषा करते हैं वे नमस्कार के पात्र हैं। जो लोग दूसरों के गुणों से प्रेम करते हैं, दूसरों के गुण से ईर्ष्या नहीं करते, जो अपने तपोव्रत, विद्याव्रत तथा आयुव्रत गुरुओं के प्रति नम्रता का व्यवहार करते हैं, जो विद्याधन में सदैव रुचि रखते हैं, जो दूसरों की स्त्री की ओर आकर्षित नहीं होकर अपनी पत्नी पर ही प्रेम रखते हैं, जो सदा लोक की निंदा से डरे रहते हैं, ऐसे कोई कार्य नहीं करते जिससे लोकापवाद हो, वे लोग नमस्कार के पात्र हैं। लेकिन कवि आगे और कहते हैं कि जो लोग भगवान शिव के प्रति भक्ति रखते हैं, मन को वश में रखकर इंद्रियों को उनके विषयों में प्रवृत्त नहीं होने देते, इसी प्रकार जो दुर्जनों की संगति का परित्याग कर देते हैं, इस प्रकार के निर्मल गुणों से युक्त लोगों को मैं प्रणाम करता हूँ। यानी कि ये निर्मल गुण सज्जन व्यक्तियों में ही रहते हैं। तो एक बार दोबारा सुन लीजिए, कवियाँ कहना चाह रहे हैं कि वांछा सज्जन संगम है, कि सज्जनों की संगति की इच्छा, परगुणे प्रीति, दूसरों के गुणों में प्रेम, गुरु नम्रता, गुरु के प्रति नम्र भाव, विद्या या वैष्णव, विद्या के प्रति प्रेम, स्वयोषिति रति, अपनी स्त्री में अनुराग, लोकापवादात भयम, लोक निंदा से भय, भक्ति शूलिनी, शिव के प्रति भक्ति, शक्ति ही आत्म दमने और मन को वश में करने की शक्ति यानी कि क्षमता, संसर्ग मुक्ति खले, खले यानी दुर्जो दुर्जनों के संगति का त्याग, येषु एते निर्मला गुणा निवसन्ति, जिनमें ये निर्मल गुण रहते हैं, तेभ्यो नरेभ्यो नमः, उन लोगों को नमस्कार है। ठीक है, यहाँ सज्जनों के गुणों का वर्णन किया है। अब आगे वो सज्जनों के स्वाभाविक गुणों का विवेचन करेंगे, करते हैं। देखिए आपके सामने चौसठवां श्लोक आपकी स्क्रीन पर है। देखिए इसमें कवि क्या कहते हैं, विपदि धैर्यम अथ अभ्युदय क्षमा सदसी वाक्पटुता युधि विक्रम है यशसि च अभिरुचि रुचि व्यसनम श्रुतौ प्रकृति सिद्धम इदम ही महात्माना। इस श्लोक में कवि सज्जनों के स्वाभाविक गुणों का वर्णन कर रहे हैं। कवि कहते हैं कि विपदि धैर्यम, विपदि यानी कि आपत्ति में, धैर्यम धैर्य, अथ और अभ्युदय क्षमा, अभ्युदय यानी कि उन्नति में, क्षमा क्षमा, सदसी सभा में, वाकपटुता वाकचातुर्य, युधि विक्रम, युधि यानी कि युद्ध में, विक्रम पराक्रम, यशसी च अभिरुचि और यश में इच्छा रखना, व्यसनम श्रुतौ, श्रुतौ यानी कि शास्त्रों में व्यसनम रुचि रखना, प्रकृति सिद्धम इदम ही महात्मा नाम ही निश्चित रूप से इदम यह महात्मा नाम महापुरुषों के प्रकृति सिद्धम स्वभाव में रहता है या महापुरुषों के लिए ये प्रकृति सिद्ध है। देखिए बस इसका तात्पर्य समझ लीजिए। कवि यह कहना चाहते हैं कि सज्जन किसी भी परिस्थिति में अपनी सज्जनता का परित्याग नहीं करते। महापुरुषों का ये स्वाभाविक गुण है कि वे विपत्ति आने पर कभी भी धैर्य को नहीं छोड़ते। सामान्य व्यक्ति आपत्ति में घबरा जाता है, किंतु वे तो धैर्यवान ही बने रहते हैं। उच्च पद को प्राप्त करके भी महान पुरुष कभी भी दूसरों को हानि नहीं पहुंचाते, हीन नहीं समझते, अपितु तो क्षमा का पालन करते हैं। सभा में वे वाक चातुर्य का परिचय देते हैं। विद्वानों की सभा में उचित बात कहकर के अपनी वाणी की कुशलता को प्रकट करते हैं।
सज्जन पुरुष, महापुरुष युद्ध में अपनी वीरता का प्रदर्शन करते हैं, यश में रुचि रखते हैं। वह ऐसे शुभ कार्य करते हैं जिससे उनका यश व्याप्त होता चला जाता है। वे सदा ही वेद शास्त्र, वेद आदि शास्त्रों का चिंतन, मनन और निदिध्यासन करते रहते हैं। ये सभी गुण महापुरुषों में स्वभाव से ही सिद्ध है, यानी कि ये सभी गुण उन्हें जन्मजात ही प्राप्त होते हैं। तो कवि कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को महापुरुषों के गुणों को अपनाना चाहिए, ऐसा यहाँ कवि ने प्रेरणा दी है। एक बार दोबारा सुन लीजिए। कवि यहाँ कहना चाहते हैं कि विपदी धैर्यम, आपत्ति में धैर्य, अथ अभ्युदय क्षमा और उन्नति में क्षमा, सदसी वाक पटुता और सभा में वाक चातुर्य, युधि विक्रम युद्ध में पराक्रम, यशसी च अभिरुचि यश में रुचि, व्यसनम श्रुतौ शास्त्रों में प्रेम रखना ही निश्चित रूप से इदम यह महात्मा नाम प्रकृति सिद्धम, महात्माओं में स्वाभाविक रूप से सिद्ध है। अगला नेक्स्ट श्लोक आपकी स्क्रीन पर है। देखिए कवियाँ कहना चाहते हैं, प्रदानम प्रच प्रचक प्रदानम प्रच्छन्नम गृहम उपगते संभ्रम विधि प्रियं कृत्वा मौनम सदसि कथनम च अपि उपकृतः अनुत्सेको लक्ष्म्या निरभिभवसारः परकथाः सतां केनोद्दिष्टं विषमसि धारा व्रतमिदम्। इसी श्लोक में कवि महापुरुषों के असीधारा व्रत का कथन करते हुए कहते हैं कि ऐसे जिस प्रकार से तलवार की धार पर चलना कठिन होता है, ऐसे ही महापुरुषों के महापुरुषों के गुणों पर भी चलना बहुत कठिन होता है। तो कवि कहते हैं कि प्रदानम प्रच्छन्नम, प्रच्छन्नम यानी कि गुप्त दान, प्रदानम देना, गुप्त दान देना, गृहम उपगते घर पे आए हुए का संभ्रम विधि, संभ्रम विधि यानी कि सत्कार करना, गृहम उपगते घर पर आए हुए का संभ्रम विधि सत्कार करना, प्रियम कृत्वा और प्रिय करके, मौनम अपीचे और मौन रहना यानी कि उपकार करके भी चुप रहना, उपकृत है, उपकृत है सदसी और दूसरों के द्वारा किए गए उपकार को, उपकृत और किसी के किए गए उपकार को सदसी सभा में कथनम कहना, लक्ष्मियाम अनुत्सेके और लक्ष्मी का यानी कि संपत्ति का अनुत्सेके घमंड न करना, पर कथा दूसरों के कथन में निरभिभवसारा, निरभिभवसारा अनादर नहीं करना, दूसरों कथन का अनादर नहीं दिखाना यानी दूसरों कथन का अनादर, दूसरों कथन में अनादर नहीं दिखाना। इदम इस प्रकार यह विषम, विषम असीधारा व्रतम तलवार की धार के समान, विषम यानी कि कठोर व्रत को सताम केन उद्दिष्टम, सज्जनों को किसने उपदेश दिया है? देखिए एक बार इसका आप तात्पर्य समझ लीजिए, फिर मैं आपको समझाऊंगी। कवि कहते हैं कि सज्जन लोग गुप्त दान देते हैं, वे कभी दान देकर उसका प्रचार नहीं करते। सज्जनों के घर पर चाहे मित्र आए चाहे शत्रु, वे सभी का आदर करते हैं। वे कभी किसी का उपकार करते हैं तो उसे किसी के भी सामने नहीं कहते हैं, किंतु यदि कोई अन्य व्यक्ति सज्जनों का उपकार करता है तो वे इस बात को बार बार सभा में बताते हैं। प्राय लोगों के पास धन आ जाता है तो वे अत्यंत अहंकारी बन जाते हैं, किंतु सज्जन कभी भी धन प्राप्त करके गर्व नहीं करते, वे कभी भी किसी का अनादर नहीं करते। तो ये सभी नियम तलवार की धार के समान अत्यंत तीक्ष्ण हैं। अतः कवि कहते हैं कि सज्जनों को किसने इस तलवार की धार के समान कठोर व्रत का उपदेश दिया है। तात्पर्य यह है कि ये नियम कठिन है, किंतु सज्जन उनका पालन करते हैं। दोबारा सुन लीजिए एक बार इसको। कवि यहाँ कह रहे हैं कि प्रदानम प्रच्छन्नम, गुप्त दान देना, गृहम उपगते घर पे आए हुए का संभ्रम विधि ही सत्कार करना, प्रियम कृत्वा किसी का प्रिय करके उपकार करके मौनम चुप रहना, उपकृत च और दूसरों के द्वारा किए गए उपकार को सदसी कथनम सभा में कहना, अनुत्सेको लक्ष्मियाँ संपत्ति का गर्व न करना, निरभिभवसारः पर कथा दूसरों के कथन में निरभिभवसारः अनादर न दिखाना, इदम यह असिधारा व्रतम विषमम तलवार की धार के समान कठोर व्रत को व्रत का सताम सज्जनों को केन उद्दिष्टम किसने उपदेश दिया है। अर्थात सज्जनों के व्रत का पालन करना तलवार की धार पर चलने के समान बहुत कठिन है, लेकिन सज्जन लोग इनका पालन करते हैं। आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट छियासठवें श्लोक से हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।